नमश्कार, मैं निला सीम, आपके सस्टी टीचर, आज सस्टी फंडा में आपके पास हूँ एक नई चाप्टर को लेखी, जो कि क्लास 7 का पर्स चाप्टर है, पॉलिटेक सब्चेट का, ओके, ने स्टी, तो चाप्टर नेम इस, ढिबोक्रेसी, शायद आपने इसका नाम बहुत बाद सुना होगा, कि हमारी जो गर्वर्मेंट है वो डेमोक्रेक है, हम डेमोक्रेक कंट्री में रह रहे है, कई बार असे लाग को न्यूस में आते रहे हैं, अकसर या आज आपने आज प कि देमोक्रसी है क्या अगर अब इसका हिंगी मेनिक जाना जाएंगे तो हिंदी मेंट से बोलेंगे लोग तंड अब भी भी आएकर आपको समुझमन नहीं आ रहा होगा यह तो हिंदे मीनिक हो गई तो इसको इस वर्ड की एक्सिक मीनिक समझने के लिए हमें करना है इसे टू ग्रीप वर्ड को मिला के बनाया नेया हैं तो इस तरफ इस डेमोस अफन मसले तृट्स है और ग्रीड बारव सिक्णा टल की व्लिए है क्या उन अबज रखare बिंस नीन दाफोстве इस क्याय्ट इस आपकोंष यॅ। Government I hope क्यां तक समझ में आ गया कि what is democracy in Hindi meaning that is log type and we divided it in a Greek part because यह जो democracy है यह Greek word से लिया गया है so demos means people and kratos means government तो अगर हम आख करें कि democracy क्या है so a government of people okay so a government जो जनता की है in Hindi में इसको क्या पॉरें है people को चाहनता क्युकि हम politics पॉर रहें ना politics में जो अपने word है यहां पे people means होता है log commonly है लेकिन क्युकि हम politics पॉरें तो politics में जो words है उनके अपने एक अलग meaning है अलग dictionary है तो यहां government, government means सरकार या शाशन so शाशन अब हम बार करते है कि people government तो इसका एक rule है सबसे इसे लिए अगर आप democracy को समझना चाहते है तो इसका एक rule है rule लावको one के definition भी है जो कि एक जो पे हमारे politicians है या उनके दारत दी करी है तो एक यह rule है कि a government okay by the people by the people for the people and the last one is to the people अब सबसे easiest way है termocracy को समझना understood by the people for the people हिंदी में by means द्वारा ऐसी सरकार ऐसा शाषन जो लोगों के द्वारा किया गया है for means के लिए यहां एक भी देती हो है द्वारा के लिए और उनके लिए तो ऐसा शाषन ऐसा शाषन ऐसी government यह और government सब में है okay ऐसा शाषन या ऐसी government जो by the people जनता के द्वारा for the people जनता के लिए and the last is उन्ही लोगो केट है so by the government understood for the government and the last is to the government आपको बस तीन चीज़ा आदा किने by, for and to so यह आपके एक definition भी है और यह democracy को समझने का सबसे easiest way है ऐसा शाषन जो जनता के द्वारा जनता के लिए उनके hit के लिए किया जाता है अब यह जो democracy है Democrats है इनको भी two parts में रखा गया है okay अब democracy जब हम पढ़ रहे हैं तो अब हमने उनका उसका meaning तो समझ लिया अब हम उसके आगे पढ़ेंगे कि जो democracy है उसमें features कौन से है उनके elements कौन से है उनके government कैसे हम control करते हैं democracy हम create कैसे करते हैं democratic country हम कैसे create करते हैं बट उन सब को जानने से वाले हम को समझना पढ़ेगा कि हम इन जो democracy है इसकी जरूना कैसे पढ़ेंगे तो अब जो next topic है इसकी जरूना कैसे जरूरत क्यों करेंगे अब आपको यहां पर छोडी से रेलेट करते हूं कि जो democracy है यह क्या करते हैं अपनी वे शुरुवात से अमारे नहीं थी हम सब को पताएं कि जब हमारे राजा माराजा रहते थे वो उस सेंग पर हम बोलते हैं monarchy system कौन से system बोलते हैं monarchy system अब यह monarchy system और democracy यह क्या है so monarchy system है राच्किय व्यवस्ता राच्किय व्यवस्ता तो क्या बोलते हैं monarchy system तो अगर हम अभी आज से कम से कम 500 सान पहने की तरफ जाएं या चार्सो सान पहने की तरफ जाएं तो हम सिफ अब जो हम हिस्ट्री पढ़ते हैं तो उसमें क्या पढ़ते हैं राजा मारा राजा तो क्या था? Monarchy system यहां पर आपको दो चीज़ा समझ में आज़ी एक तो monarchy system क्या है और एक तो यह दिया तो यह दिया अब एक स्टोरी सुनते हैं Monarchy system में क्या होता था? अगर आप किसी की बात मालते हैं Just suppose तो उसके दो reason हैं या तो आप से बहुत ज्यादा powerful है उसके पास कुछ ऐसे चीज़े हैं जो आपको needful है या आपको उससे चलिये या आप उसको अपने से ज्यादा strong समझते हैं एक तो यह reason होता है और दूसरा reason होता है कि या तो आप उसकी respect करते हैं यह दो reason होते हैं जब आप किसी के अंडर में काम करते हैं तो जो मोनार्की है यह पहले इसी तरीके से start हुई जब हमारे शोड़े शोड़े tribes या groups होते थे history time में तो वो क्या करते थे जो उसमें से सबसे जादा strong होता था या सबसे जादा दिमान होता था intelligent होता था पूरे लोग उसकी बात मानते थे तो वह वहां से start हुई हमारी मोनार्की सिस्टम की व्यवस्ता है वहां से start हुए मोनार्की सिस्टम में start हो गया लेकिन तब जब हम enzid spirit के बात कर रहे हैं उस तन क्या होता था जो मोनार्की जो ये राजा रूर्स होते थे यह अपने प्रजा के लिए काम करते थे, यह अपने प्रजा के हित के लिए काम करते थे, लेकिन उनके बेटे आए, उन्होंने रोट के मनायकी सिस्टम में क्या होता है, सक्सीजर्स, उसका पुत्र फिर उसका पुत्र फिर उसका पुत्र लाएं, वाइस वो अपने जो उनके इसे रूलय से हूं वाँ पर आते जाते हैं, तो म्राइक है eto में तो राजा हैं से कुछ राजा अच्छे हुए तो जो राजा मुराजा का ताम मॉनार्की सिस्टेम था अब काईभरर्याथी का एमर्जन्स किसे हई? अब कही बार ऐस हुआ, जो मॉनार्की, जो REULES है जो KING है इननों ही क्या तिया? जो हुमारी प्रजा है और प्रजा कोन प्रजा क्या कही है यहाँ पे? फिपल जो थी इनको परेशान करना शुरू करती है अब यहां पर मैने भी आपको बोला स्टोरी के लिए ठीक है, तब स्टार्ड करते है एक राजा की और उसकी प्रचा की स्टोरी के बारे में एक राजा दा आपने नाज आजी में राज करना तो प्रजा बड़ी खुश्ती टैक्स भी नहीं लेता था कई बार जब सूखा पढ़ता था या बार आजा थी उसके शेत्र में तो प्रजा बड़ी खुश्ती बड़ी धुमाये देती थी वे पहिले राजा है क्योंस के तो बीटे में धाली में राजो रहता है। दुक्त अन्यू Aleaji राज लօगे नोखना के लोग दुख होगो है । सुखा बढ़ता है गाओं में दो लोग एसे परिशान होते है तो उस राजा ने क्या किया कि जब उसके पिताजी के डैट हुई वह राजा बना उसने क्या किया जो प्रजा है उसके उपर ध्यान देना बनने कर दिया उसने लगान लगाए, टेक्स लगाए, नए नए तरीके के नियमार कानूर बनाई जो कि सिर्फ राज किया परवालों को उनके छूप दी और जितनी भी प्रजा थी उस सब उससे परिशान दे तो बाहर लोग परिशान होते थे, बात करते थे, कई बार अपनी चीज़े लेके राजा के पास भी जा दे थे उसके दर्वार में कि बहुत बताओ इसका solution कैसी होगा, बट वो राजा कभी सुनता ही नहीं था लोगों में आप प्रोश आ गया, बोले ये राजा तो बड़ा बेकार है, किसी के बात नहीं सुनता, प्रजा के बारे मैं कुछ सोचता नहीं है लोगों ले उसके खिलाफ में आंगुनों करना स्टार्ट कर दिया पहले कुछ लोग थे फिर और लोग जुड़े और जुड़े जुड़े एक बर जो पूरा उगाउं तो पूरा उसका राज जिता हो सब उसके अपले इंस्टोब ले और उसको उसके पास गये और उसको बोला हो ले कि देखो आप तो प्रजा का ख्याल रख नहीं रहे हो है ना तो अब हमें या तो हमें से किसी को एक को बना दो जो हमारी जो प्रजा है उसको उसकी देखाल करें उसके बारे में सोचे जो अग्रिकल्चुरर्स के बारे में इसके बारे में सोचे तो राज ने बोला मैं तो नहीं सुन रहा, मैं तो क्यों सुनू हूँ, मैं तो राजा हूँ, मैं तुम्हारी बातें क्यों सुनू हूँ ठीक है, राज ने मना कर दिया अब को जो पीजन से, फार्मर से, क्राफ्टमें से वो इतने जादा नाराज हुए कि उन्होंने एक दिन राज में वो आये, और उन्होंने क्या किया, पूरे राज करिवार को मार दिया और उन्होंने फिर उसी दिन अनॉंस किया कि जो हमारी प्रजा है, उसमें वो खुद चुनेगी, इलेक्ट करेगी कि उसको किस तरीकी का नेंटा चाहिए तो कई लोग लाज में खड़े हुए, जिसको मर्जी था उन्हों में खड़ा होग चली मैं भीड़ोंगा बनुगा ये राजीजित कि मैं भी अनि änd़ बनुगा, बड़ोंने crystal life रहा उन्हों ने उन्हों सारे seeds औरउ辉त चीजने प्रिखा, उन्होंने उस और कि पाली को जि नए सिरे से उस गाउं की विवस्ता स्टाइब करें तो ये इत स्टोरी जिससे आप समझ सकते हैं कि डेमोक्रेसी आई कैसे अब ये जो स्टोरी मैं आपको बताई है ये रिलेट करती है हमारे थ्री रेवोलुशन के हमारे ये लोक तंत्र है जो एमर्जेंस हुआ था ये बिसिकली फर्स्ट एमर्जेंस जो उसकी जो पहला अस्तित्व में आया था जोहां पर ऐसा राज ऐसा देश जहान पहली बार एमर्जेंस हुआ था डेमोडेसी का वो है इंग्लैंड येस ये वही इंग्लैंड है जिसने हमारे उपर लगवाग 200 सालों तक राज किया सो ब्रिटिश है हना सो इंग्लैंड की अगर हम बात करें तो इंग्लैंडी के थी स्रींगिंड की थी। की छेफिश न सबस्क्राइब या थे निए इने जो अभी प्रजर थती को हम उर्टिधी दभीनक रचारश के स्थे मना कर दिया था कि हम आपकर दीटों कर दे आए है आपके सिनासन से हम आपको हटाते है हम आपका आज से आपकी जो बातें वो मानना बंद कर देंगे, हम आपको राजा की तरह स्विकार नहीं करते हैं तो सबसे पहला जो revolution हुआ था, वो England में हुआ था, King James 2 के खिलाब अब उसके बाद लोगों ने क्या किया, Bill of Rights Bill is the Bill of Rights Rights, जो की 1689 में आया था, Bill of Rights, इसे इन्होंने बनाया और उस दिन से अपने एक नया शाचन जिसको कि इन्होंने नाम दिया, Democracy स्टार्ट कर दा था तो ये थी England के कहानी, उनके King James 2 के खिलाब जो उनके British people, जो उनकी जन्ता दी, British उन्होंने उनके खिलाब एक नया अंगोनन इस्टार्ट किया, जो की Bill of Rights, नया Democratic Country बढ़ के सामने आया, और एक नया गुल पास किया, the Bill of Rights, in 1689 नया ओया, so the second revolution is American Revolution, ये revolution चला 1775 to 1781, okay, 1775 to 1781, अब ये अमेरिकन revolution के हुआ, इंग्लैंड का तो महीं बता चलिया, जो King था वो प्रजा पर ध्यान नहीं देता था, वो उनको अदग अदग तरीके से उनको क्रुवेल था वो बहुत जादा, उनको दर्ग बहुत कड़े देता था चोटी-चोटी चीजों पर, अब अमेरि अब बहुत काले रंगे होते हैं, और दूसरे जो लोग होते हैं, वो हैं जो दूसरी जगह से जाकर वहां बस गए, और जो बुरे बिटिश कहला थे, ठीक हैं? तो जो घोरे थे, जो जू काले अमेरिकी थे उनको बहुत नीचे इस तर से देख रहे हैं, वो उनका माना था कि जू काले हैं जो अमेरिका की निवासी नहीं हैं, तो इस वज़े से वहां बहुत जादा discrimination था और इसी वज़े से अमेरिकल revolution की तो 75 से 81 तक चला और 81 में हमारा जो अमेरिका है वो फ्री हो गया, so 81 में यहां पे इस अलसो आप फाउंडेशन आप U.S.E.A. United States of America और इंटा स्लोगन था की इनका स्लोगन था इनका मानना था जो यहां के रवनिशने रही से उनका मानना था कि जब अधान ने इंसान को बनाने में क्रियेट करने में कोई भी डिस्क्रिमिनेशन नहीं किया है एक जैसा बनाया है तो आप रंग के अधार पर उन्हें अलग अलग दो भागों में नहीं बाढ सकते इसलिए हमारा जो युनाइटेट अफ अमेरिका है आफ्कर रविलीशन 1781 के बाद अमेरिका को युनाइटेट सेट्स अफ अमेरिका के नाप से जाना जाने लगास तो यह युनाइटेट सेट अफ अमेरिका अमेरिकान रविलीशन के बादेटा अब हम इसके आगे पढ़ेंगे अब हम इसके आगे पढ़ेंगे तर लास्ट वन जो हमारा modern society के democracy का थर्ड और सबसे इंपोर्टेंट था इस फ्रेंच रविलीशन सो अब हम पढ़ेंगे french revolution के बारे में okay so french revolution french revolution तिना इंपोर्टेंट है आपके लिए कि आप अभी तो पढ़ी रहे हैं और आप इसको 9th औ 10th में भी एक बारे बास करेंगे और काफी lengthy भी में पोरा एक चक्टर ही है आपका french revolution के बारे में okay okay तो अभी में छोटे से बारे काफ में इसको पढ़े है कि 7th में इसको बहुत जादा सुझने को नहीं है तो यह जो french revolution में है यह modern society काम society काम emergence माना चाहता है in democracy ठीक है अब कैसे किया गया इस टाइम पर यहां के french के जो के थे that name was Louis 16th इस बहुत जादा cruel रिष्षाष्पों में थे और इवर इतने जादा रिष्षाष्भों थे और इतने जादा लख्जीरियस थे कि इंको बेलकुल भी अपनी महल से बाते हैं या हस्ते बोलते थे जब को को अवादे थे लोगों के लाइय आती थी गाय गोरों को अवादे थे शिफ्ट कर लिया था इसले वह थेनी हुआ главное चैज्फर के अवादे थेल, अपना राज यही शिफ्ट कर लिया था वहार में क्या थिया दर पर 100 सारों के बाद हमारा तो England का रप्रोशन हुआ था England Revolution हमारा का हुआ था 1689 एटि में तो 1689 के लब को पूरे 100 सारों के बाद कौन रप्रोशन हुआ था? French Revolution So French Revolution हुआ हमारा 1789 AD में यह दोनों ही कब हुए है? ADs में Okay? So यह 100 years before हुआ था आपको लांज करने के लिए एक साथ लिखाए बने कि 1689 एट 1789 में अब French Revolution 1789 में continue हुआ वहां के रुजो प्रचाति हुआ उनुस का भी सेम कहरा था आपको सिफ कुछ पॉइं से याद रहते है हुआ था 14th July को 14th July This is most important date for learning 14th of July in 1789 अगर आपको याद हो तो मेरा के नीचे पर बताया था कि England कब किया है 1689 में and the France 1789 में यह बहुत important dates है बहुत ओके So England first था और French modern democracy का लगब यहां से modern democracy की जो revolution से वो start हो गया थे all over the world में Okay So 14th July 1789 is the most important date The third one आपको उसमें क्या आण करना है कि जो 14th July से start हो गया था तो इनोने एक national assembly बनाई थे जो French trade So national assembly बनाई इनोने 4th point इनोने और national assembly किसने बनाई थी? जो इनके farmers थे जो peasants थे जो craftsmen थे जो businessmen थे उनोने इक assembly बनाई कह सकते हैं कि जो गरीब लोग थे उनोने एक assembly बनाई और मैंने आपको तुम्हेते पहले के story को तैकि अगर आपको याद हो तो वो पूरी story Lewis 16 की है यह राजा थे इन्होंने इस प्रजा के उपर double, triple tax लगाते जा रहे थे प्रजा के कही लोग आये उनके पास इनसे मनेते करें कि बहुत बार सुखा पढ़ गया आप टेक्सिस मत लगाए बट Lewis बहुत ज़्यादा अप्रू थे बहुत ज़्यादा प्रूवेसरों को कोड़ बार सुननी नीडियों को था भई मुझे टेक्स मने लगा दिया मैं राजा हूं मैंने मेरी बार कह दी अब तुमको माननी पड़ेगी तो यह सोच किया प्रजा परिशान आपस में बैटे कई बार उन्होंने कंसर्ट किया कोई सुनने वाला नहीं था ना जो कहाँ पर क्लरची से बहुत सुनते थे उटी बार और ना नोबल सुनते थे ना यह राजा सुनते थे तो इन्होंने फाइनली 14th of July 1789 को एक Assembly बनाई उस Assembly का नाम था National Assembly अब यह National Assembly बन तो गई इसको फॉर्म होने में पूरी National Assembly को टाइम लगा 1789 to 1791 80 तक का 89 से 91 तक इन्होंने Assembly बनाई बार बार कोशिश करी कि वो राजा से बात करें बहुत चीज़े कोशिश करी बट कुछ भी इनके आगे नहीं आया कुछ भी इनको रिकूर्स के लिए results नहीं मिले Last way, for fifth most important point है इनका slogan इन्होंने एक slogan दियाना भई होता है ना motivate करते के लिए slogan हमारे leaders बहुत सार स्लोगन दियाना इनका भी एक slogan था इनका first slogan का word था Liberty Liberty means Swatantrata मैं हिंदी में लेकर यहोगा आपको समझ वसे हमें इसका इस word आता है Freedom हाना लेकिन यहाँ पर Liberty है Liberty means Swatantrata The next is Fraternity भाईचाना भाईचाना means Brotherhood एक उसे से मिल चुड के रहना जो की राजा बिलकुल नहीं करता था तो इन्होंने इस दूसरे को सपोर्ट करने के लिए एक नया बनाया Liberty Fraternity तो Fraternity पाईचाना भाईचाना ब्रदर्वोट एंड लास्ट वन इस Equality अलाबर का अधिकार बचल्ब जो राजा है उनके लिए भी सेमियम जो प्रजा है उसके लिए भी सेमियम जैसे अब ही होता है ना हमारे डेमक्राटिक कंट्रीज में क्या होता है अगर कोई गरीब इंसान चोडी करे उसके लिए भी वही सजा है अगर कोई middle class 50 चोडी करे उसके लिए भी सजा है और अगर कोई leader यह कोई अभी नेतार देलता कोई businessman कितना भी बड़ा आदम क्यों ना हो वह चोडी करें उसके लिए सेम सजा है इन्होंने इनी दी चीजों को लेके अपना national assembly का बठन किया था 1789 से 1791 AD तद अब इसका final result आना बात था अब preference revolution हो गया ठीक है उन्होंने 1789 से 1791 तदक अपनी assembly भी बिना ली अब उसका final result कब आया उसका final result आया in September 1792 AD को जब French revolutionaries ने national assembly ने अपने राज को कौन सा राज आ है उनका? France उसने France को प्रोक्लें किया as a Republican So यह कुछ important एक स्थी जो आपको जरूर यार करनी है और यह चीज है कि यह जो चीजें आ रही है यह सारी quantitative exams में पूछी जाती है mostly French revolution तो बहुत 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 आता है को उन्होंने का भाई टाटा भाई भाई अब बस कटम करो राजशा है Okay So, उसके बाद अब उसको फैलाने के लिए उन्होंने बहुत सारे rules regulations बनाए क्योंकि जब कि हम बात कर रहे हैं 1789 की, 1689 की तब इतनी population नहीं कुमा करती थी लेकि फिर भी एक बार voting, elect करना यह फिर भी बहुत मुश्किल होता था तो यह लोगों ने क्या किया 19th, 20th, 18th century के बाद जब इंग्लाइंड regulations हमारा start हो गया था उसके बाद जगर-जगर छोटे-छोटे जो जगर दी पूरे बाइड में हर जगर नहीं नहीं तरीके से revolution होने लगे नहीं नहीं चीज़ों पर तो अब एक नहीं पहों आया जो कि 19th century में आ गया था वो आया U A और F अब यह U, A, F क्या है तो U से है Universal A for Adult and the F for Franchise अब Universal Adult Franchise इसका एक और नाम है Universal अब पूरे बाद में नहीं डोनों गाम से इने जाना चाता है इसका मीनिंग क्या है इसका मीनिंग है कि A person who has completed or granted their each of 18 years 18 साह की उमर से उपर का वेटी वो देने के लिए क्या कर दो है वो उसकी जो eligibility है वो confirm करता है लेकिन यह इतना असान भी नहीं था Universal Adult Franchise है हमने एक संथ बना दिया और लोगों ने माल दिया नहीं उस पे भी लोगों नहीं नहीं तरीके की चीज़े निकाने शुरू करी में जैसे people not allowed to give their votes third one यह यह specially America के लिए था black people जबांके ने ग्रोस ते में आपको American Revolution में भी इसके बारे में उताया तो उनको अलाव में था शुरूआत में Universal Adult Franchisee के थ्रूप की वो बोट दे सबी लेकिन इसमें दीने दीने देम्मेंट्स किये गए दूसरे दूस कंट्रीज ने इसको और सराहा और इसको अच्छा बनाने के लिए उनोंने सब एक नियम एक रूल रखा इन सब को खटम करते हुए the rule is only the person is above of eighty years एक बेकिती जो 18 साह से उपर की उम्र का हो चले हो गडी हो, अमीर हो man हो, woman हो वो black हो, white हो उसे कोई किसी भी परकार की disability हो, किसी भी तरीके से सिर्फ एक रूल follow किया गया, eighty years above person और यह रूल आज भी universal adult franchising में माले है ओके? सबसे पहना कौन सा देश है जिसने universal adult franchising को adopt किया था कौन सा है? यस फुस country जिसने से adopt किया था freely minded से जिसने कोई भी और अलग तरीकी की discrimination न रखते वे अपने रूल को follow किया था कौन सा रूल है? अब भी आपको बसाया था यस only the getting the above 18 years old यह 18 साथ से उपर की अगर आप है तो आप universal adult franchising में आते हैं it means कि आप strategia को follow करते हैं pass कर लेते हैं और आप vote डालने के लिए अपनी government को elect करने के लिए आप 1873 देखिए जितनी भी dates है यह बहुत इंपॉर्टन है और जितने भी topics में आपने लिए मैंने बहुत जादा लंदी बनी की question इंडिया आप बोरो topic to topic पढ़ा है इसलिए जितनी भी चीज़ें यह सब इंपॉर्टन है so the first country New Zealand जिसने 1873 में universal adult franchising को adopt किया था and हमारी इंडिया के बारे में Indian democracy पढ़ रहे है तो हम इंडिया के बारे में सरुप पढ़ेंगे तो हमारी इंडिया ने adopt किया था adopt हमारा constitution जो बनके तयार हुआ था उसी बार 1950 में so universal adult franchising के बारे में revolutions के बारे में पढ़ लिया में हमने के सारी चीज़े पढ़ी है अगर अगर अपको कुछ लिग से रिवाइस करवाद होने है meaning of the democracy याते क्या? Yes demo kratus लगो में 4 अपिपल, 4 अपिपल 2 अपिपल emergence of the democracy कैसे हुआ था? क्यों जरुरत बढ़ी है क्यों क्यों हम तंग आगे थे इस इंग्लैंड revolution क्यों हुआ न James 2 हाना यात आया James 2 जो British ruler था England का बहुत ज़गा cruel था और lazy था जिससे प्रचा बिलकुल भी खुश नहीं थी उसके उज़ए से England में revolution आया कब आया? 1689 में Bill of Rights 1689 में क्या हो था? Bill of Rights वैसा है जो revolution था 1688 में आया था बट जो Bill of Rights था The Bill of Rights for Paper ये जो Bill था ये जो आया था ये आया था 1689 में पिर एक बार से American Revolution So American Revolution 1881 1880 तर and then French Revolution 1792 1792 1792 में अच्छिए उन्होंने प्रोक्रीम कर गया था कि ये वह इक रेपॉब्लिक है उनक्या कोई भी किसी भी प्रकात्या को राश्या रिया राश्या रिया वो लगवग खतम किया जा रहा था और Democratic Countries बंकी लोगतंत्र जबदा जा रहा था Universal Adult Franchising इसमें क्या है? जो लोग 18 साल से अबवने E.S. के हैं वो इलेक्ट कर सकते हैं अपनी Democratic Countries को तो फर्स पर्ड में आजनने कहब पड़ा तो पर्स पर्ड में आजनने कहा पड़ा हमें जल्दी से उसका रिवाइस के लिया अब हो यह सेकेड पार्ट में क्योंकि यह ओर बहुत लंबा सा भुगिया क्योंकि आप बहुत ना हो जाएं सेकेंड पार्ट के लिए, हाना, फिके फिर्स पार्ट में आज़न में देमक्राशी सीख लिया, रवुशन समझ लिया, उनिवर्सल अगर्ट रचाइजी, लिकिन अभी पे बहुत सारी चीज़े रहें, जैसे टाइपस अफ गवर्मेंट, हाना, उसमें एलमेंट्स ओफ देम पिर्कोल भी ऐसी चीज़ है, जो शायर इसमें आपको कोई ऐसा पार्ट या कोई ऐसा पारा जो आपको नहीं लगा ही, कि शायर वो मिस होगिया, तो आप कमन्सरेशन में डाल सकतें, कि उसको भी मैं अपने नेक्स पार्ट में आट कर दो भी, नमश्कार, थैंक्यू